हेलो वरीवन मैं आपको रहेत आपका दिज़ बद्बुश सौगत करता हूँ आपके अपने अडल एक्सपर्ट चाइनल में तो इस में हम बात करने वाले हैं कि गूगल एडमोब का अकाउंट कैसे क्रेट कर सकते हैं तो अगर आपके पास एक जीमेल एंड पासवर्ड है उसका तो आप इजी लिए गूगल एडमोब का अकाउंट क्रेट कर सकते हो तो चलिए देखते हैं कि गूगल एडमोब का अकाउंट कैसे क्रेट कर सकते हैं गूगल एड़मॉब का अकाउंट गिरेट करने के लिए सबसे पहले आपको अपने ब्राउजर में आना है और सर्च बार में सर्च करना है गूगल एड़मॉब जैसे मैं गूगल एड़मॉब सर्च कर देता हूं तो आपके सामने कुछ URL उपन हो जाएंगे जो आपको एस सेकेंड में दिखाए दे रहा है गूगल एड़मॉब मोबाईल याप मोनेटाइजेशन यहाँ पे हम क्लिक कर देते हैं गूगल एड़मॉब का एंटरबेस उपन हो चुका तो अभी हम क्या करते हैं हमें नए अड़े क्रियेट करने गूगल एड़मॉब के इसलिए हम get started पे क्लिक कर देते जैसे हम के स्टार्टर पे क्लिक कर देते हैं जो भी हमारे प्राउज़र में डिफॉल्ट Gmail ID सिलेक्ट है वो आपके सामने Gmail ID ओपन हो जाएगे तो एक कुंसी भी में Gmail ID यासे सिलेक्ट कर देता हूँ और यहाँ पूछ रहा है एंटर यूँवर पासवर्ड जो भी हमने Gmail ID सिलेक्ट केती उसका हमें पासवर्ड एंटर करना है जैसे हम पासवर्ड एंटर करते हैं उसके बाद हमें Next पे क्लिक कर देना है जैसे हम Next पे क्लिक कर देते तो आपके सामने ए पेच उपन हो जाएगा तो यहाँ पूछ रहा है Select Country तो हमें यहाँ Select Country करना है आपकी जो भी कंट्री होगी यहाँ से आप Select कर देजेए जैसे मेरी इंडिया है तो मैं इंडिया पे चला जाता हूँ और यह वहाँ बे Select कर देता हूँ एंड इंडिया का टाइम जोन है पूल करता है इसलिए मैं Select Time Zone में यहाँ पूल करता डिफर्ट कर देता हूँ अगर आप जो भी कंट्री में रहते हो उस कंट्री को Select कर देजेए और अपना टाइम जोन यहाँ से Select कर देजेए यहाँ Billing Currency हो सके तो US Dollar में रखे क्योंकि Google AdMob US Dollar में आपको शो करता हूँ और पूरे टमसेन कंट्रीशन अगर आपको पढ़ना है तो पढ़ दीजेए मैं यहाँ से डाइरेक्ट I have and agree about by the AdSense terms and condition पे क्लिक कर देता हूँ and create AdMob account पे अभी क्लिक कर देता हूँ उसके बाद में यहाँ आचुका you have successful create your AdMob account बट अभी हमें क्या कर रहा है यहाँ पूचा जा रहा है हमें a confirmation email has been sent to your email address it contains some tips to get your started with AdMob क्या हम आपके email ID पे कुछ AdMob से related notification भेज सकते हैं हाँ हम सब पे SS कर देते क्योंकि Google AdMob बहुत important message हमें send करता है हमारी email ID पे जो भी हमारे AdMob से related है ओ अभी हमने सबको SS select कर देया अभी हम continue to AdMob account पे click कर देते हैं जैसे हम continue पे click कर दे तो देख सकते हैं हमारा Google AdMob account अभी clearly create हो चुका है अभी हमें कुछ step कर रहे होगे क्यूंकि हम यह within the 24 hours verify होने के लिए तो अभी हम क्या करते हैं guest ad पे click कर देते हैं यहां आप पूछ रहा है how you publish your app on the Google Play Store यहां से हम no को select कर देते हैं आप default अभी क्लिए कुछसा अभी आपका name select कर देते हैं जैसे कि मैं अभी लिख देता हू WhatsApp WhatsApp app का नाम लिख देता हूँ आप अभी default उसा भी आप लिख सकते होगे और platform android चूज कर देता हूँ ठीक है and add पे click कर देता हूँ और Congress U has been added to AdMob बोर रहा है यहां बट यहां I do it later पे click कर देते हैं ठीक है जैसे हम इस पे click कर देते हैं तो हमारे सामने clear अभी Google AdMob का account create हो चुका तो यह within the year about 24 hours में verify हो जाएगा तो इस तरीके से आप अपना easily Google AdMob का account create कर सकते हो तो I hope guys आपको समझ में होगा कि Google AdMob का account कैसे create कर सकते हैं तो अगर आपको यह वीडियो पसंद है तो प्लीज इस वीडियो को चल्दी से like कर देना हमारे चाइनल पे नहों हो तो चाइनल को subscribe कर देना तो मिल तक ले नए वीडियो में तब तक ले जहीं जीए भारत